इस पौधे की मात्र दो पत्तियाँ अगर आप सुबह खाली पेट चबाकर खा लें या मात्र एक कप इसका काढ़ा पी लें तो यकीन मानिए आपकी कई सारी गंभीर समस्याओं में आपको लाभ मिलेंगे। जैसे कि अगर आप खून की खराबी की समस्या से परेशान हैं या फिर आपके शरीर में खून कम बनता है, आप एनीमिया की समस्या से परेशान हैं, इसके अलावा जोड़ों के दर्द की दिक्कत है, आर्थराइटिस, गठिया, किसी भी तरह की समस्या अगर आपको है तो इसमें आपको लाभ मिलता है। इसके अलावा पुराने कफ या फेफड़ों में जमा कफ जो होता है या गले के इन्फेक्शन से अगर आप परेशान हैं, खांसी की समस्या आपको है तो उसमें लाभ मिलेगा। ज़िद्दी मोटापे से परेशान हैं, आंखों की कमज़ोर रोशनी से परेशान हैं तो इन सब में भी आपको लाभ मिलेगा। इससे आप कई सारी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। चलिए जानते हैं किस पौधे की पत्तियों के बारे में हम बात कर रहे हैं। हूँ आज की ये जानकारी आपको बेहद पसंद आएगी। अच्छी लगे तो लाइक करना और इसे सभी के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक. मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त मधु, एक सर्टिफाइड Dietitian और एक नेचुरोपैथ। सामने जो प्लांट आप देख रहे हैं ये है अजवाइन का पौधा। बहुत आसानी से आप इसे गमले में उगा सकते हैं। अच्छी और ख़ास बात इसकी ये है कि अगर इसका एक डंठल तोड़कर भी आप गमले में दूसरे में लगा दें तो ये वहाँ भी हो जाता है। इसको बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होती है। बहुत आसानी से, बहुत कम पानी के साथ बिल्कुल हर मौसम में होने वाला पौधा है जिसे आप गमले में आसानी से लगा सकते हैं। अगर इसकी पत्तियों को सुबह खाली पेट आप चबाकर खाते हैं तो इसकी पत्तियों में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। इसमें भरपूर मात्रा में एंटीबैक्टीरियल तत्व पाए जाते हैं। ये एंटी इन्फ्लेमेटरी होती हैं जो कि शरीर से सूजन को भी कम करने में मदद करती हैं। तो अगर पत्तियों को चबाकर खाते हैं तो इससे आपका ज़िद्दी मोटापा कम होता है। शरीर में जमा जितना भी फैट है उसको पिघलाने में, वज़न को कम करने के लिए ये पत्तियां आपके शरीर को काफ़ी लाभ देती हैं। इसके अलावा अगर आप बहुत लंबे समय से जोड़ों के दर्द की समस्या से परेशान हैं तो ऐसे में इसका काढ़ा बना करके लेना आपके शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसका काढ़ा बनाने के लिए आपने तीन से चार पत्तियां लेनी है और उन्हें हाथ से मसल लेना है। हाथ से मसलना बहुत आसान है, इनमें बहुत अधिक मात्रा में पानी होता है, तो जब आप इसे हाथ से मसलते हैं ना तो बहुत आसानी से टूट कर इनका रस निकल आता है। उसके बाद एक गिलास पानी के साथ इनको पका लीजिएगा। इसमें थोड़ा सा सौंठ पाउडर आपने ऐड करना है, साथ में थोड़ी सी अजवाइन डालनी है। अब इसे पका लीजिए। जब ये पकते हुए लगभग चालीस एम एल रह जाए तो छान करके गुनगुना होने पर थोड़ा शहद मिला करके अगर आप इसका सेवन करते हैं रात को सोने से पहले तो इससे आपको जोड़ों के दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। इसके अलावा अगर पुराने कफ की समस्या से परेशान हैं तो इसमें एक लौंग भी ज़रूर इंक्लूड कर दीजिएगा और रात को सोने से पहले इसको लीजिएगा। ये फेफड़ों की सफाई करता है, गले के इन्फेक्शन को दूर करता है और पुराना अगर हड्डियों का बुखार है तो उसमें भी आपको इससे काफ़ी लाभ मिलते हैं। यदि मोटापे से परेशान हैं तो इसे और भी तरीक़ों से इस्तेमाल आप कर सकते हैं, जैसे कि आप इसकी डिटॉक्स वाटर बना करके ले सकते हैं। इसे बनाना कैसे है? आठ से दस आपने अजवाइन की पत्तियाँ लेनी है, जिन्हें हाथ से मसल लें आप। उसके बाद एक लीटर पानी के साथ आप इन्हें रात भर के लिए भिगो कर रख दें। अगले दिन सुबह आप इस पानी को छान छान करके थोड़ी थोड़ी मात्रा में लेना शुरू करें। चाहें तो इसे हल्का सा गुनगुना भी कर सकते हैं। पूरे दिन आपने थोड़ी थोड़ी मात्रा में ये पानी कंज्यूम करना है। जब आप इस पानी को लेते हैं तो ये आपके शरीर के अंदर जितनी भी एक्स्ट्रा फैट है उसको कम करता है। दूसरा, आपको भूख कम लगती है जब इसे बार बार लेते हैं, पेट भरा भरा सा महसूस आपको होता है, आप ओवर ईटिंग से बच जाते हैं। इसके अलावा भी अगर जब आप इसको इस तरीके से ले रहे होते हैं तो बॉडी डिटॉक्स होती रहती है, आपकी पुरानी कब्जियत दूर होती है, आपकी लीवर की सफाई होती है, आपकी किडनी की सफाई होती है। आप कह सकते हैं आप बॉडी को डिटॉक्स कर रहे होते हैं और साथ ही साथ आपका वज़न भी कम हो रहा होता है जब आप इस तरीके से इसका इस्तेमाल करते हैं। तो आप इसी तरीके से भी ले सकते हैं, आप पत्तियां चबाकर भी खा सकते हैं और जोड़ों के दर्द के लिए आप इसका काढ़ा बना करके ले सकते हैं। अगर आप बहुत लंबे समय से सर्दी खांसी जुकाम की वजह से या पुरानी खांसी से परेशान हैं तो ऐसे में आप चाहें तो इसकी पत्तियों को सुखाकर पाउडर बनाकर तीन ग्राम की मात्रा में इनका पाउडर और साथ में थोड़ा सा शहद मिला करके लेते हैं तो इससे भी आपको काफ़ी लाभ मिलते हैं। अगर आप बहुत लंबे समय से पेट की समस्याओं से परेशान हैं, जैसे कि गैस, एसिडिटी, ब्लॉटिंग या पेट से संबंधित कोई भी समस्या हो, खाना ना पचना, तो ऐसे में भी इसकी पत्तियों का सेवन करना या इसका डिटॉक्स पानी बना करके लेना भी आपके शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। आप चाहें तो जैसे खाना आपने खाया है उसके बाद दो पत्तियां या तीन पत्तियां लेकर के हल्का सा पानी में डालकर इनको उबाल लीजिए एक गिलास पानी में, और फिर सिप सिप की करके इस पानी को अगर आप पीते हैं खाना खाने के लगभग पैंतालीस मिनट के बाद में, तो ये आपका बहुत जल्दी खाना पचाने में मदद करता है पानी, और साथ में गैस, एसिडिटी, ब्लोटिंग की जो समस्या आपको हो रही है उसमें आपको काफ़ी लाभ देता है। अजवाइन की पत्तियों में थाइमोल नामक एक तत्व पाया जाता है जो कि आपके किसी भी तरह के बॉडी के अंदर के जो इन्फेक्शंस होते हैं उनको ठीक करने में आपको मदद करता है। तो अगर आप बहुत लंबे समय से अंदर के जो इन्फेक्शंस हैं उनसे जूझ रहे हैं, जैसे बार-बार बीमार होना, आपका इम्यून सिस्टम कमज़ोर होना जिसकी वजह से खांसी, जुकाम, ये सारी समस्याएं, तो ऐसे में भी इसकी पत्तियों को चबाकर खाना या इसका काढ़ा बना करके लेने से आपको काफ़ी लाभ मिलते हैं। इससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और आप बार-बार बीमार नहीं पड़ते हैं। ये पत्तियां आपके तनाव को कम करती हैं। अगर आप बहुत लंबे समय से स्ट्रेस में हैं जिसकी वजह से आपको नींद नहीं आ रही है, तो ऐसे में भी अजवाइन की पत्तियों का इस्तेमाल करने से आपको लाभ मिलते हैं। कैसे इस्तेमाल करना है? इनकी पत्तियों को आपने लेना है और हाथ से मसल लेना है। मसल करके इसकी जो खुशबू होती है उसे नाक के थ्रू सूंघना है। इससे माइग्रेन में भी आपको लाभ मिलेगा, स्ट्रेस लेवल आपका कम होगा, आपको अच्छी नींद आती है। या फिर आप चाहें तो इसका काढ़ा बना करके रात को सोने से पहले भी ले सकते हैं, इससे भी आपको बेहतर नींद आती है। रीज़न है ये आपके मांसपेशियों के दर्द को कम करता है, जिससे एक अच्छी नींद लाने में आपको मदद मिलती है।
अगर आप बहुत लंबे समय से स्किन डिसीज़ से परेशान हैं, दांत खाज खुजली की समस्या है, तो ऐसे में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी पत्तियों को पीस कर इसमें थोड़ी सी हल्दी मिला करके अगर आप अपने चेहरे पर या दांत खाज खुजली की समस्या पर लगाते हैं तो ये समस्या आपकी मात्र तीन दिन में जड़ से ख़त्म हो जाती है। तो उम्मीद करती हूँ इन पत्तियों का इस्तेमाल आप ज़रूर करेंगे। जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सभी के साथ शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy. Bye bye.